हेलो चील्डरन टाइनी स्कूल विद पुनमय में आपका स्वागत है कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग अच्छे होंगे तो बच्चों आज हम लोग कहानी करेंगे कहानी का नाम है मूर गधा तो चलिए हम लोग कहानी को स्टार्ट करते हैं मूहन अपने गधे पर नमक लाद कर रोज रहे जाता था एक दिन नमक का बजन बहुत अधिक था जिसके कारण गधा लड़ खड़ा कर पानी में गिर गया बजन जादा होने की बज़े से क्या हुआ जो गधा था वो पानी में गिर गया उसके गिरते ही काफी नमक पानी में गुल गया और बजन कम हो गया जिससे गधा खुष हो गया अब गधा जान बूझ कर रोज पानी में गिरने लगा जिससे उसे कम बजन धोना पड़े फिर देखे बच्चों आगे क्या हुआ फिर हुआ क्या हुआ एक दिन मोहन ने गधे की पीट पर नमक की जगे रुई लाग दी राग दी उसको दाव दी अक्तियों पर और शहर की तरफ चल दिया गधे ने इस बार भी अपनी इस बार भी उसने क्या किया पानी में गिरने का नाचक किया जैसे वो पहले गिरता था ऐसे ही उसने फिर नाचक करके पानी में गिर पड़ा परंतु इस बार पानी में गिलते ही रूई गीली होकर और भारी हो गई अब गधे को अपनी मूर्खता पर बहुत पस्तावा हुआ तो इस कहाली से क्या सिच्छा मिलती है कि जो बेकूफ होकर बेकूफी की सजा भुगतनी ही पड़ती है हमें भी हमें क्या करना अगर कहानी पड़ी मूर्खता तो आप लोग को कहानी कैसे लगी अगर आपको मेरी कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक करें सब्सक्राइब करें सेयर करें थैंक यू